हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में। आज हमारा टॉपिक है कि हमें पौधों में पानी कब, क्यों और कैसे देना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। मगर अगर इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, तब ताकि जब भी नए वीडियो आए आपको सबके पहले पता चल जाए। तो दोस्तों वीडियो में आ, मैं बताने वाली हूँ कि पानी कब और कैसे देना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं कि पानी को क्यों देना चाहिए। तो पानी तो ये एक जनरल क्वेश्चन है कि कोई भी पौधे को ज़िंदा रखने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। मगर क्या होता है कि हमारे जो बिगनर्स गार्डनर होते हैं उसे पता नहीं है कि पानी कितना देना चाहिए। उसे लगता है कि पानी कम ना हो जाए, उसकी वजह से कभी-कभी वो ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो उसके वजह से पौधे मर जाते हैं और उनको पता भी नहीं चलता। तो इसीलिए मैंने आज का ये टॉपिक बनाया है कि आपको पौधे में पानी कितना देना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों पानी पौधे को हमेशा पॉट के हिसाब से देना चाहिए। अगर आपका पॉट बड़ा है तो आप इसमें एक बार में ही ज़्यादा पानी डाल देते हैं और पानी उतना डालना चाहिए कि जो पॉट के हमें होल छेद जो बना कर रखे हैं उससे पानी निकल जाए, उतना बड़े पॉट में आपको पानी देना चाहिए। अगर एक बार आपने इतना पानी दे दिया तो शायद दूसरे दिन आपको पानी देने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि बड़ा पॉट है, ज़्यादा मिट्टी होगी तो पानी को वो होल्ड करके रखेगी। और उसके उपरांत आपने सोइल मिक्स कितनी कैसी बनाई है उसके ऊपर भी पानी आ, कितना रुकता है वो भी उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो हमेशा आपको चेक करके पानी देना है। ऊपर की मिट्टी एक दो इंच की ड्राई लगे तभी देना है। आ, पानी आपको गमले छोटा है तो छोटे के हिसाब से देना है। छोटा गमला है तो आप उसमें आपको हर रोज़ पानी देना पड़ेगा, क्योंकि कम मिट्टी होती है और मिट्टी में पानी जल्दी सूख जाता है, तो उसके हिसाब से आपको पानी देना पड़ेगा। यानी कि आप डिसाइड नहीं कर सकते कि इतना के इतना, आपको मिट्टी चेक करके और पोट पोट की साइज़ को देख के फिर पानी देना है। ओके। और दूसरा पॉइंट है कि पानी कब दे। तो पानी कब दे वो तो एक बड़ा टॉपिक है, क्योंकि पानी हमेशा आपको शाम को और सुबह को ही देना है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ठंडी होती है, इतनी गर्मी नहीं होती है। ठंडक में अगर पानी देंगे और रात को पानी देंगे तो पूरी रात आपका पानी गमले में रहेगा और पौधे को जितना ज़रूरी होगा वो उतना ले लेगा। और सुबह में पानी देंगे तो सुबह थोड़ी देर ठंडी होती है तो तब तक वो पानी को होल्ड करेगा और दोपहर को पानी अच्छे से सूख जाएगा, तो वो भी बढ़िया टाइम है दोनों पानी देने के लिए।
और मैं आपको बताने वाली हूँ कि दोपहर में पानी क्यों नहीं देना है। तो दोपहर में आप पानी देंगे तो क्या होगा कि पौधे की जो रूट्स होती है वो जितनी ऊपर होती है उतनी ही गमले के नीचे होती है। तो हमारे गमले प्लास्टिक के होते हैं, तो क्या होता है कि मेजोरिटी गमला हमारा तप जाता है, यानी गर्म हो जाता है। तो गमला गर्म होगा, फिर मिट्टी गर्म होगी और उसके बाद रूट्स भी गर्म होगी। और ये सब गर्मी में अगर आपने दोपहर की फुल गर्मी में पानी दिया तो पानी ठंडा होता है, तो वो रूट को ठंडा नहीं करेगा, मगर गर्म जो रूट होगी उसके ऊपर ठंडा पानी पड़ेगा तो वो रूट मरने की शक्यता વધારે ज़्यादा होती है। तो आपको दोपहर में कभी भी पानी नहीं देना, भले ही आपका पौधा मुरझाया हुआ होगा तो भी आपको दोपहर में पानी नहीं देना। अगर बड़ा पोट है तो फिर भी आप दे सकते हैं, मगर छोटे पौधे में पौधे में आपको ये रिस्क कभी नहीं लेना। अगर छोटे पौधे में आप गर्मी में पानी देंगे तो अवश्य वो पौधा आपका मर जाएगा। तो देखिए, पानी की ये जी मेन हमने बात कर ली। अब है कि पौधा कितना है उसके, यानी कि पौधा कितना बड़ा है उसके ऊपर भी आपको पानी का चेंज होता है। यू देखिए, ये पौधा छोटा है मगर, सॉरी पॉट छोटा है मगर पौधा बड़ा है, तो इसमें आपको रोज़ पानी देना पड़ेगा क्योंकि ये पॉट से ज़्यादा पौधे की साइज़ है। तो रूट्स भी इतनी ज़्यादा होगी तो वो पानी तो वो एब्सॉर्ब कर लेगा पूरा, तो आपको देनी पड़ेगी। और अभी ये देखिए, ये उससे पॉट छोटा है और पौधा भी छोटा है, तो इसमें आपको रोज़ पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये पानी इतना एब्सॉर्ब नहीं करता, बल्कि आप रोज़ पानी देंगे तो ये पौधा ज़रूर से मर जाएगा। तो इन सभी छोटी-छोटी बातों का आपको ख्याल रखना है। आप किसी भी आ, पौधे को कैसे भी पानी नहीं दे सकते, जितना पौधा बड़ा है, जितना पोट बड़ा है, उसके हिसाब से आपको पानी देना पड़ेगा। और ये आपको एक दो दिन में सब कुछ नहीं आएगा, आप एक्सपीरियंस करेंगे, gardening करेंगे, फिर आपको सब कुछ धीरे-धीरे समझ में आएगा कि कौन सा पौधा है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है और उसको कब पानी देना है। मगर हाँ, गर्मी में पानी तो आपको देना ही पड़ेगा। ये देखिए, ये मेरा पोट भी छोटा है और पौधा भी छोटा है, यानी कि ये मिनीचर है एक्सोरा का, तो इसमें भी मुझे रोज़ पानी देना पड़ता है। और ये मोगरे का प्लांट है, इसमें दोपहर तक गीला रहता है, मगर दोपहर के बाद की जो गर्मी है उसमें इसकी मिट्टी काफ़ी सूखी हो जाती है, तो इसमें भी मुझे हर रोज़ पानी देना पड़ता है। और ये देखिए मोगरे की कलियाँ कितने बड़े फूल हैं और कलियाँ भी कितनी बड़ी है। अगर आप भी ये इतनी साइज़ की कलियाँ और फूल लेना चाहते हैं तो मैंने अभी-अभी वीडियो डाला है, तो आप चैनल पे जाके सर्च करिए, आपको मिल जाएगा और आपको सारी सीक्रेट भी समझ में आ जाएगी।
और दोस्तों देखिए, मेरे का हर एक ब्रांच पे गुड़हल की काफ़ी सारी कलियाँ आपको देखने को मिलेगी। तो ये सब ऑर्गेनिक का कमाल है। मैं इस पे ही वीडियो हर रोज़ डालती रहती हूँ। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तभी आपको ये पूरी जानकारी हर रोज़ मिलती रहेगी। तो बिना देर किए चैनल के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिए और हमारे नए नए वीडियो देखते रहिए। चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।